आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि मार्केट के अंदर कैसे हमें profitable trader बनना चाहिए। और यहाँ पर अगर आप बिगिनर है, बिल्कुल कुछ भी नहीं आता है, तो आपको यहाँ पर क्या-क्या सीखना चाहिए, बेसिक क्या सीखना चाहिए और मोस्ट इंपोर्टेंट कौन सी स्ट्रेटेजी सीखनी चाहिए जैसे कि आप यहाँ पर लंबे समय तक profitable trader बन सके। तो यहाँ पर मैंने कुछ चीजें ऐसी निकाली है कि इसके अंदर बेसिक है और आपको यहाँ पर वो सीखनी ही चाहिए, और अगर आपको वो पता है तो आपको वो अप्लाई करनी चाहिए। वो कैसे यहाँ पर अप्लाई करनी है और कैसे आपको यहाँ पर ट्रेड के अंदर उसको यूज करना है। वीडियो के बीच में मैं आपको तीन ऐसी स्ट्रेटेजी बताऊंगा कि जिसकी मदद से आप एज ए बिगिनर profitable भी रह सकते हैं और वो स्ट्रेटेजी लंबे समय तक यूज भी कर सकेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि रूल नंबर वन क्या है। तो रूल नंबर वन है कि learn basics of stock market. अभी यहाँ पर बेसिक की बात की है तो आपको वो पता ही होगा कि बेसिक के अंदर क्या-क्या आता है। जैसे कि यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है कैंडलस्टिक पैटर्न, चार्ट पैटर्न, तो ये बेसिक में आता है और कुछ भी आपको सीखने की जरूरत नहीं है। सिर्फ आपको बेसिक के अंदर क्या सीखना है, कैंडलस्टिक पैटर्न और चार्ट पैटर्न। आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे कि ये कैंडलस्टिक पैटर्न क्या है, कौन सी है, कैसे इसको पहचानना है, और चार्ट पैटर्न के भी बहुत से वीडियोस आपको मिल जाएंगे, तो वो आप सीख लीजिए। अगर आपको पता है तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर आपको नहीं पता तो मैं एक एग्जांपल देकर आपको मैं समझा देता हूं कि यहाँ पर कैंडलस्टिक पैटर्न किसे कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर ग्रीन कैंडल है और रेड कैंडल है, तो एक तो हो गया ये कि ये दो प्रकार की यहाँ पर कैंडल आती है। अब इसके अंदर आप देखेंगे कि जो इसकी टेल है, मतलब कि यहाँ पर इसकी जो शेडो है वो ऊपर भी है और नीचे भी है, तो यहाँ पर अलग-अलग कैंडल में अलग-अलग प्रकार होते हैं। जैसे कि यहाँ पर जो लास्ट कैंडल बनी हुई है वो है हैमर कैंडल। फिर यहाँ पर बहुत सारी ऐसी भी कैंडल होती है कि जो बड़ी-बड़ी कैंडल है, जैसे यहाँ पर वो भी कोई और यहाँ पर सिग्नल देती है। फिर यहाँ पर हमें पता चलता है कि जो हैमर कैंडल है उसी प्रकार के कैंडल आती है पर उल्टी आती है कि उसकी जो बॉडी है वो नीचे आती है, मतलब कि ये जो कलर वाला पार्ट है वो नीचे होता है और जो इसकी टेल है मतलब कि जो शेडो है वो ऊपर होती है, तो उसको भी कुछ और कहा जाता है और उसका मीनिंग भी अलग निकलता है। तो यहाँ पर आपको बेसिक सीखना है कि कैंडलस्टिक पैटर्न क्या है और वो क्या कहना चाहती है। इसके बाद हम लेते हैं कि चार्ट पैटर्न क्या है। तो चार्ट पैटर्न का मैं आपको एक दो एग्जांपल दे देता हूं। तो यहाँ पर आप लेटेस्ट देखेंगे तो डब्ल्यू पैटर्न बना हुआ है, मतलब कि यहाँ पर आप देखेंगे अगर, और आप ड्रॉ भी कर सकते हैं कि यहाँ पर एक डब्ल्यू पैटर्न है, मतलब यहाँ पर हम वो भी कह सकते हैं कि यहाँ पर फर्स्ट बॉटम है और यहाँ पर सेकंड बॉटम है, तो डबल बॉटम भी आप कह सकते हैं, डब्ल्यू पैटर्न भी कह सकते हैं। अब इसके अंदर कैसे ब्रेकआउट होता है, कहाँ पर ट्रेड लेना होता है, वो सब आपको जानना जरूरी है। वो अप्लाई नहीं करना है, सिर्फ आपको जानना है। तो इस तरह की और बहुत सारी पैटर्न भी होती है, सिर्फ आपको याद रखनी है और आपको जानना है कि ये कौन-कौन सी पैटर्न है, कौन-कौन सी कैंडलस्टिक है। इसके बाद अगर हम देखें कि रूल नंबर टू क्या है, तो रूल नंबर टू है कि लर्न बेसिक इंडिकेटर्स।
आपको बेसिक इंडिकेटर सीखने हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने लिखे हुए हैं बेसिक इंडिकेटर के अंदर VWAP, R S I, B B, B B मतलब बॉलिंजर बैंड, ई एम ए मतलब कि exponential moving average, S M A मतलब कि simple moving average, fib retracement मतलब कि फिबोनाची रिट्रेसमेंट। फिबोनाची रिट्रेसमेंट को फिबोनाची भी प्रोनाउंस किया जाता है। और एमएसीडी, मैं आपको ये इंडिकेटर भी दिखा देता हूं कि ये कहां से आते हैं और ये हमें क्या कहना चाहते हैं। तो यहाँ पर हम आरएसआई को लेकर एक चेक करते हैं कि यहाँ पर हमने आरएसआई लगाया होता तो ये हमें आज क्या कहता। तो यहाँ पर हमें इंडिकेटर के अंदर जाना है, यहाँ पर लिखना है आरएसआई। तो यहाँ पर नीचे आपको लिखा हुआ आ जाएगा रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, वो है आरएसआई। आपने यहाँ पर आरएसआई को लगा दिया है, इसकी सेटिंग में कुछ भी चेंज नहीं करना है। और यहाँ पर हमें पता चलता है कि कुछ लाइन ऊपर जाती है, कुछ लाइन नीचे भी आती है, मतलब यहाँ पर दो लाइन है। तो इसके अंदर येलो यहाँ से क्रॉस कर रही है और यहाँ पर वापस जो पर्पल लाइन है वो ऊपर क्रॉस कर रही है। तो इसका भी मीनिंग कुछ और होता है। और अगर वो ऊपर की लाइन और नीचे की लाइन, मतलब कि ये जो पूरा लेवल है जो 70 दिया हुआ है यहाँ पर और यहाँ पर नीचे 30 दिया हुआ है, आप राइट साइड एंड में देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो ये लेवल जब भी क्रॉस करता है तो क्या होता है वो आपको समझना है। और इसी तरह से हर एक इंडिकेटर का मीनिंग और यूज अलग-अलग है। तो यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ ये सभी इंडिकेटर को सिर्फ समझना ही है और इसको भी इम्प्लीमेंट नहीं करना है। अब हम रूल नंबर 3 देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है कि don't apply multiple strategies daily. अब यहाँ पर लोग क्या करते हैं और जो स्पेशली बिगिनर्स है वो क्या करते हैं और जो ज्यादा लालच करते हैं वो क्या करते हैं। तो यहाँ पर सुबह कोई और स्ट्रेटेजी अप्लाई करते हैं, फिर 11-12 बजे दूसरी स्ट्रेटेजी को अप्लाई करते हैं और उसके बाद तीसरी स्ट्रेटेजी अप्लाई करते हैं। ये क्यों करते हैं? क्योंकि उनको लॉस जाता है और वो कवर करने के चक्कर में अलग-अलग स्ट्रेटेजी अप्लाई करते जाते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको बेसिक जानकारी दे देता हूँ कि लॉस हर एक स्ट्रेटेजी के अंदर है, सिर्फ आपको ये जानना है कि वो कहाँ पर आता है, कैसे आता है और कितना आता है। उसी के हिसाब से आपको आगे ट्रेड करना है। आपको लॉस देखकर ये स्ट्रेटेजी छोड़ नहीं देनी है। अगर आप वो सीख जाएंगे कि इसके अंदर हमें कैसे और कहां पर लॉस आया था और आगे चलकर वो हमें क्या ध्यान रखना है, तो आपको वो स्ट्रेटेजी के ऊपर अच्छी सी पकड़ आ जाएगी और लंबे समय तक आप प्रॉफिटेबल रह सकते हैं। ये एकदम बेसिक इंफॉर्मेशन है और वो सब आपको पता ही होगा, पर अगर बिगिनर है जो यहाँ पर नए आए हैं तो उसको जानना बहुत जरूरी है। और स्ट्रेटेजी का मीनिंग यहाँ पर मैं आपको एक लाइन में बता दूं तो यहाँ पर मैं लाइव मार्केट में आपको चेक करके बताता हूं कि यहाँ पर अगर हमने अलग-अलग स्ट्रेटेजी अप्लाई की होती तो क्या होता।
अब यहाँ पर हम चलते हैं कि सबसे पहले हम चार्ट पैटर्न देखते हैं। तो यहाँ पर हमने देखा कि जो 14 मार्च यहाँ पर है, जो आज ऊपर गया है मार्केट और 13 मार्च को नीचे आया था। तो यहाँ पर 13 मार्च को क्यों नीचे आया होगा, कैसे आया होगा, हमें कुछ भी नहीं पता। ये तो आज हम देख रहे हैं इसीलिए पता है कि नीचे आया है। अगर हम सिर्फ यहाँ पर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ करते तो हमें यहाँ पर कुछ ब्रेक होता हुआ नजर आ जाता। तो यहाँ पर हमने देखा कि ब्रेक हो गया है, शायद आगे वो हमें काम ना भी आए। तो अभी यहाँ पर ब्रेक हो गया है तो इसको हम कर देते हैं डिलीट और यहाँ पर हमने ले लिया था ट्रेड जो profit में था। अब हमने क्या किया कि यहाँ पर हमें सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कुछ मिलता ही नहीं है, तो हम क्या करते हैं कि ट्रेड लेने के चक्कर में हम अलग-अलग स्ट्रेटेजी अप्लाई करने लगते हैं। तो आपको अपनी स्ट्रेटेजी छोड़ नहीं देनी है, आपको अलग-अलग स्ट्रेटेजी अप्लाई नहीं करनी है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि हमें यहाँ पर रूल नंबर फोर में क्या करना है। तो रूल नंबर फोर है कि test your strategy in live market for one month. अगर आपको रिजल्ट देखना है और अगर आपको नहीं पता कि ये स्ट्रेटेजी जो भी है X Y Z A B C जो भी स्ट्रेटेजी है वो हमें क्या रिजल्ट देगी, आपको नहीं पता है, तो आपको एक महीने के लिए वो लाइव मार्केट के अंदर टेस्ट करना है। आप सोचेंगे कि एक महीना तो बहुत ज्यादा हो जाएगा, एक महीने में तो मैं करोड़पति हो जाऊंगा, तो ये नहीं होता है। मार्केट हमेशा रहता है, ये लाइफ टाइम मार्केट रहेगा ही रहेगा। एक महीने के अंदर आप अगर जल्दबाजी में ट्रेड करेंगे तो आप मार्केट से बाहर हो जाएंगे, मार्केट वहीं का वहीं होगा। तो मेरा ये मानना है, मेरा ये सजेशन है कि आपको मिनिमम एक महीना लाइव मार्केट के अंदर जो भी आप स्ट्रेटेजी देख रहे हैं वो वहां पर टेस्ट करनी है, सिर्फ और सिर्फ टेस्ट करनी है। तो वहां पर आपको क्या करना है टेस्ट के अंदर, अपने पास जो भी फंड है, मान लीजिए कि मेरे पास दस हजार है, बीस हजार है या फिर पचास हजार है, तो मैं एक अगर बिगिनर की तरह सोचूं कि मेरे पास अगर दस हजार है तो मुझे दस हजार के अंदर क्या-क्या ट्रेड आ सकते हैं और कहां-कहां पर आ रहे हैं और कितना वहां पर profit दे रहे हैं, कितना वहां पर लॉस दे रहे हैं, सब कुछ मुझे नोट करते जाना है। और आपको वो स्ट्रेटेजी के अंदर जो भी रूल है वो आपको फॉलो करने हैं। रूल क्या-क्या होता है, तो यहाँ पर मैंने रूल नंबर फाइव के अंदर लिखा है कि start trading and follow the rules of your strategy. अब trading आपको कहां पर स्टार्ट करनी है, एक महीने के बाद, और आपको रूल कहां पर फॉलो करने हैं, तो आप जब लाइव मार्केट के अंदर टेस्ट कर रहे हैं, जब आप नोट डाउन कर रहे हैं सिर्फ, तो वहां पर भी आपको क्या रूल फॉलो करना है, तो आपको फॉलो करना है कि एंट्री कहां पर हो रही है, एग्जिट पॉइंट कहां पर है, स्टॉप लॉस क्या है इस स्ट्रेटेजी का, और नो ट्रेड जोन कौन सा है। मतलब कि और एक स्ट्रेटेजी के अंदर नो ट्रेड जोन होते हैं कि वहां पर हमें ट्रेड नहीं करना है, और वो भी एक trading का पार्ट है। जैसे कि यहाँ पर हम बात करते हैं कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की जो हमने बात की अभी, कि यहाँ पर मैंने देखा कि एक रेजिस्टेंस था और नीचे मैंने देखा कि एक सपोर्ट था। अब यहाँ पर सपोर्ट टूट गया और जो भी यहाँ पर मुझे टारगेट मिलना था वो मुझे मिल गया, पचास पॉइंट, साठ पॉइंट या फिर हंड्रेड पॉइंट का टारगेट मिल गया। अब मेरा ट्रेड यहाँ पर खत्म हो जाता है। मार्केट चाहे यहाँ से और डबल नीचे आ जाए पर मेरा यहाँ पर ट्रेड क्लोज। अब यहाँ पर जो स्ट्रेटेजी है, मतलब कि ये मान लीजिए कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस स्ट्रेटेजी मैं अप्लाई कर रहा हूं और उसके अंदर ये रूल है कि एक ट्रेड मिलने के बाद आपको ट्रेड नहीं करना है या फिर दो ट्रेड मिलने के बाद आपको ट्रेड नहीं करना है। तो मुझे यहाँ पर आगे कोई भी ट्रेड के लिए सोचना ही नहीं है। तो वैसे ही हर एक स्ट्रेटेजी के रूल होते हैं कि कहाँ पर एंट्री है, कहाँ पर एग्जिट है, कहाँ पर स्टॉप लॉस है और कहाँ पर नो ट्रेड जोन है और दिन में कितने ट्रेड लेने हैं। और मेरा ये सजेशन है आपको कि आप कोई भी स्ट्रेटेजी यूज करें पर आप दिन में मैक्सिमम दो ही ट्रेड लीजिए और वो दो ट्रेड के अंदर अगर आपका पहला ट्रेड profit है तो दूसरा ट्रेड आपको लेना ही नहीं है, और अगर आपका पहला ट्रेड लॉस है तो ही आपको दूसरा ट्रेड लेने के लिए वेट करना है कि कहां पर एंट्री मिल रही है। अब नेक्स्ट हम देखेंगे कि मेरा क्या सजेशन है इसके अंदर कि आपको कौन सी स्ट्रेटेजी पहले सीखनी चाहिए एज अ बिगिनर। तो मैं यहाँ पर आपको तीन ही स्ट्रेटेजी सजेस्ट करूंगा जिसके अंदर आपको सीखना चाहिए सीपीआर, ऑप्शन चेन और ऑर्डर फ्लो स्ट्रेटेजी। अब यहाँ पर ऑर्डर फ्लो स्ट्रेटेजी जो है वो गो चार्टिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर कर सकते हैं, मतलब कि जो हम यहाँ पर ट्रेडिंग व्यू के अंदर अभी देख रहे थे उसी की तरह गो चार्टिंग प्लेटफॉर्म आता है। तो आप अभी ऑर्डर फ्लो कैंसिल कर दीजिए, आपको यहाँ पर दो ही स्ट्रेटेजी सीखनी है। अब यहाँ पर मैं आपको दोनों थोड़ा-थोड़ा दिखा देता हूँ कि सीपीआर क्या है और ऑप्शन चेन क्या है। आपको दोनों की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। अब यहाँ पर सीपीआर क्या है, तो यहाँ हमें इंडिकेटर के अंदर जाना है, फिर यहाँ पर आपको टाइप करना है CPR with S M A, E M A, या फिर आप सिर्फ सीपीआर भी टाइप करेंगे तो आपको यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा। यहाँ पर मैंने स्टार किया हुआ है इसलिए ऊपर आ रहा है, वरना यहाँ पर नीचे आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं CPR with S M A, E M A, V WAP and super trend जो गुरु प्रसाद का यहाँ पर लिखा हुआ है उसको आपको क्लिक करके ले लेना है। और यहाँ पर मैंने पूरा सीपीआर के बारे में समझाया हुआ है। सीपीआर कितने प्रकार के होते हैं, वहां पर हमें अगर सीपीआर ऊपर होता है तो क्या करना चाहिए, नीचे होता है तो क्या करना चाहिए, वाइड रेंज होता है तो क्या करना चाहिए, नैरो रेंज होता है तो क्या करना चाहिए, सब कुछ मैंने अलग-अलग पार्ट के अंदर सिखाया हुआ है। आप डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक में जाकर चेक कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं तो ये वाइड रेंज है, तो यहाँ पर इतनी मूवमेंट नहीं मिली थी जितनी यहाँ पर सुबह थोड़ी मूवमेंट मिली थी। मतलब कि वाइड रेंज का मीनिंग ही होता है कि वो साइडवेज रहने की कोशिश करता है। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं थर्टीन मार्च को नैरो रेंज था। नैरो रेंज मतलब जो ब्लू लाइन है वो नजदीक होती है और यहाँ पर उसका मीनिंग होता है कि वो आपको ट्रेड देगा ही देगा। और आपको यहाँ पर वो भी पता चल जाता है कि कहाँ पर और किस दिशा में ट्रेड मिलेगा, मतलब कि आपको बाय करना है या फिर सेल करना है। तो आप क्लियर यहाँ पर देख सकते हैं कि सुपर ट्रेंड कह रहा है, रेड ईएमए भी कह रहा है नीचे के लिए, और यहाँ पर उसने ब्रेक भी कर दिया था नीचे की ओर, यहाँ पर और नीचे गया भी था। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं वाइड रेंज था तो साइडवेज है। तो वैसे ही मैंने सारे सीपीआर समझाए हुए हैं। अब इसी तरह आप ऑप्शन चेन भी देख सकते हैं। ऑप्शन चेन में क्या होता है, यहाँ पर आपको गूगल के अंदर सिर्फ आपको टाइप करना है ऑप्शन चेन और सीधा एनएसई की साइट आपको मिल जाएगी। और एनएसई की साइट के अंदर आपको यहाँ पर nifty लिखा हुआ है। अगर आप bank nifty सिलेक्ट करना चाहते हो तो bank nifty भी कर सकते हैं। और यहाँ पर nifty लिखा हुआ है, nifty के अंदर आप थोड़ा नीचे आएंगे तो आपको पूरा ऑप्शन चेन मिल जाएगा जो रेंज अभी चल रही है उसी के आसपास का। और उसके अंदर आपको थोड़ा सीखना पड़ेगा कि यहाँ पर क्या और कैसे देखना है और कहाँ पर वो ट्रेड हमें मिल सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिएगा। ऐसे ही इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you.